जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। मैं हूँ दिव्या और आज की इस वीडियो में ना तो मैं कोई रेसिपी शेयर करूँगी, ना ही हम कोई बच्चों से रिलेटेड वीडियो शेयर करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक पे आपसे चर्चा करूँगी वो है कि हमें कोई भी भगवान की कथा या कोई भी भगवान की पूजा मनोरंजन की दृष्टि से क्यों नहीं सुननी चाहिए, या हमें कोई भी भगवान की कथा इस दृष्टि से नहीं सुननी चाहिए कि हमारा थोड़ा टाइम पास हो जाएगा। भगवान की कथा हमें इस दृष्टि से सुननी चाहिए कि हमारे जीवन में एक पॉजिटिव चेंज आए और हमारा भगवान में मन लगे, हमारा भगवान में ध्यान लगे। अब आप के मन में क्वेश्चन आएगा कि हमें कोई भी ऐसी भगवान की कथा मनोरंजन की दृष्टि से क्यों नहीं सुननी चाहिए, क्योंकि अक्सर देखने को मिलता है कि जब हम मंदिर में जाते हैं या किसी कथा को सुनते हैं तो वहाँ पे लोग अपनी कुछ घर की बातें करने लग जाते हैं या इधर उधर की बातें करने लग जाते हैं। तो ऐसा हमें क्यों नहीं करना चाहिए, हमें वहाँ मनोरंजन इस तरीके से क्यों नहीं करना चाहिए? तो उसका मैं आपको आंसर दे देती हूँ। भागवत कथा में लिखा हुआ है, भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन। भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन अर्थात एक जन्म का नहीं अपितु अनंत जन्मों के भाग्य जब उदय हो जाते हैं, एक जन्म के नहीं, भाग्योदयन बहुजन्म, बहुजन्म अर्थात कई जन्मों के जब भाग्य उदय हो जाते हैं तब कहीं जाकर हमको श्रीमद् भागवत कथा श्रवण में रुचि हो पाती है। अर्थात जब हमारे कई जन्मों के भाग्य उदय होते हैं तब हमारा कहीं भगवान की बातों में हमें रुचि हो पाती है। और ऐसा होना बहुत बहुत ही मतलब संभव नहीं है। जब हमारे ऊपर भगवान की कृपा होती है तभी हमारा ऐसी चीज़ों में मन लग पाता है या फिर हमें ऐसी चीज़ें सुनने का अवसर प्रदान हो पाता है। तो इसलिए हमें भगवान की कोई भी कथा मनोरंजन की दृष्टि से नहीं सुननी चाहिए या फिर इस दृष्टि से नहीं सुननी चाहिए कि हमारा वहाँ थोड़ा टाइम पास हो जाएगा। हमेशा भगवान की कथा इस दृष्टि से सुनिएगा कि हमारे जीवन में एक पॉजिटिव चेंज आएगा और हमारा भगवान में मन लगेगा, हम भगवान की पूजा में अच्छे से मन लगा पाएंगे। क्योंकि ये बात तो भागवत में भी लिखी है, भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सत्संगम च लभते पुरुषो यदावे अज्ञान हेतुकृत मोह मदांध कारनाशम विधाय ही तदोदयते विवेकः। तो एक जन्म नहीं, कई जन्मों के जब आपके भाग्य उदय होंगे तब कहीं जाके हमें भगवान की कथा को श्रवण करने में रुचि हो पाएगी। तो यहीं पर मैं अपनी इस चर्चा को ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।